Hello learners, welcome to channel. तो जैसा कि आपको पता है कि Professional Ethics का मतलब होता है कि आप जिस भी प्रोफेशन में हैं उसमें आप ethical human conduct शो करते हैं, यानी कि आप अपने प्रोफेशन को इस तरीके से परफॉर्म करते हैं कि वो म्यूचुअली फुलफिलिंग और म्यूचुअली हैप्पीनेस प्रोवाइड करता है। वो चारों लेवल पे individual, family, society, nature level पे जो है वो म्यूचुअली फुलफिलिंग होता है, इनरिचमेंट करता है, म्यूचुअल इनरिचमेंट करता है। लेकिन बहुत सारे ऐसे केसेज होते हैं जहाँ पर आप देखते हैं कि आज के टाइम पर अगर करंट सिनेरियो की बात करें तो बहुत सारे इशूज़ होते हैं पर्सनल Professional Ethics में, यानी कि कोई भी लोग अपना काम सही तरीके से नहीं कर रहे हैं। तो इशूज़ क्या हैं, जैसे कि करप्शन एट वेरियस लेवल। आप देखेंगे करप्शन, बहुत लोग घूस लेके जो है अपना जो है काम करवा लेते हैं जबकि वो एलिजिबल नहीं होते हैं। टैक्स इवेजन होता है, यानी कि जहाँ पे टैक्स की चोरी की जाती है, इलीगल नॉन पेमेंट या फिर अंडर पेमेंट होता है टैक्स का, मिसयूज होता है पब्लिक फंड्स का, अनएथिकल एडवर्टीजमेंट हो रहा है जो कि इथिकल नहीं है, ऐसे एडवर्टीजमेंट आप टीवी पे देखते होंगे आज के टाइम पे। सेल्स प्रमोशन जो है गलत तरीके से किया जा रहा है, कट थ्रोट कंपटीशन, एक दूसरे के गला काटने वाला जो कंपटीशन किया जा रहा है मार्केट में, आप डिफरेंट डिफरेंट कंपनीज के बीच में देखते हैं। एडल्ट्रेशन एंड स्पूरियस प्रोडक्शन हो रहा है, यानी कि जो प्रोडक्शन हो रहे हैं, जो सामान आ रहे हैं वो कहीं ना कहीं से एडल्ट्रेटेड है, यानी कि उसमें जो है मिलावटें की गई हैं, तो जिससे कि ह्यूमन जो है नुकसान भी पहुंच रहा है लोगों को। होर्डिंग एंड ओवर चार्जिंग हो रहा है, यानी कि लोग जमाखोरी कर लेते हैं और ओवर चार्ज यानी कि एक्स्ट्रा पैसा वसूल रहे हैं, जो दस रुपये की चीज़ है उसको बीस रुपये में बेच रहे हैं। तो ये होर्डिंग और ओवर चार्जिंग थी क्या है, अलग अलग लेवल पर अलग अलग एरिया में जो है अलग अलग तरीके से इश्यूज़ हैं प्रोफेशनल में। अब ये क्या है, ये कहीं ना कहीं करप्शन है, इलीगल एक्टिविटीज़ है जो कि आप अपने प्रोफेशन में परफॉर्म करते हैं। तो इसको कैसे रिमूव किया जा सके और ये चीज़ें क्यों होती हैं, इस पर सोचने वाली बात है कि ये चीज़ें क्यों कर रहा है लोग, करप्शन क्यों कर रहे हैं लोग, टैक्स इवेजन क्यों कर रहे हैं लोग, होर्डिंग क्यों कर रहे हैं। बट ऑब्वियसली बात है कि कहीं ना कहीं उनके अंदर ethical human conduct की कमी है, यानी कि उनको ये नहीं पता कि राइट अंडरस्टैंडिंग नहीं है, रियलाइजेशन नहीं है कि उनका जो Natural Acceptance है वो क्या है, Self Exploration की कमी है, तो उसको प्रमोट करना होगा। तो प्रमोट कैसे किया जा सकता है, कुछ मेथड हैं जो कि जिसके थ्रू जो है आप इसको इंप्लीमेंट करके जो है प्रोफेशनल में ethical human conduct को आप इंप्रूव कर सकते हैं। पहला कि promoting awareness about professional ethics by introducing new course, refresher program and case studies. तो आप जो है Professional Ethics को इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, उसको अवेयर कर सकते हैं लोगों को, नए नए कोर्स करवा के, रिफ्रेशर प्रोग्राम करवा के, केस स्टडीज़ करवा के, और ये हो भी रहे हैं। आप देखते होंगे universal human value professional ethics के जो है रिफ्रेशर प्रोग्राम्स जो है चलते हैं, सात दिन दस दिन इस तरीके से जो कंडक्ट कराए जाते हैं और पूरे इंडिया में, वर्ल्ड में कंडक्ट कराए जा रहे हैं। Administering oath and prescribing code of ethical conduct, ये हालांकि बहुत सारे प्रोफेशन में ओथ दिलवाया जाता है, कोड ऑफ कंडक्ट भी होता है, लेकिन जो है लोग उसको खाली ओथ लेकर भूल जाते हैं उसके बाद। जैसा कि आप लोग नेताओं को देखते होंगे कि वहाँ पे क्या है कि शपथ सबको मिलता ही है, लेकिन बाद में ही करप्शन के उनके चार्जेस उनके ऊपर लग जाते हैं। Intensive audit, inspection and monitoring the activities, यानी कि आपको ऑडिट करवाते रहना चाहिए कि हर छः महीने साल भर में ऑडिट करवाइए, जिससे कि आपको पता चलेगा कि कहीं यहाँ पे कोई धोखाधड़ी या फिर कोई गलत काम हो तो नहीं रहा है। और मॉनिटरिंग एक्टिविटीज यानी कि मॉनिटर करते रहे कि कहाँ पर कहाँ कहाँ कौन सी एक्टिविटीज़ कैसे कैसे परफॉर्म हो रही है और कहीं कोई गलत काम तो नहीं हो रहा है।
More stringent laws and harder punishment for offences, यानी कि स्ट्रिजेंट का मतलब हो गया स्ट्रिक्ट, तो यानी कि और ज़्यादा स्ट्रिक्ट लॉज आप क्रिएट करिए और उसके लिए जो है पनिशमेंट भी दीजिए, यानी अगर कोई गलती करता है तो उसको हार्ड पनिशमेंट भी मिलनी चाहिए, ऐसा कि दोबारा वो गलती करने से सोचे। Promoting transparency in working system, working system में ट्रांसपेरेंसी लाना ज़रूरी है। पहले क्या होता था कि पहले अब जब डिजिटलाइजेशन नहीं था तो क्या था कि सारी चीज़ें काम हो जाती थी, किसी को पता ही नहीं था कि कहाँ कैसे क्या हुआ, लेकिन आज के टाइम पे फिर भी डिजिटल की डिजिटलाइजेशन की वजह से ट्रांसपेरेंसी बढ़ी है, यानी कि आप जान सकते हैं कि आपका काम कहाँ तक पहुंचा है। तो इसको और इम्प्रूव करना है। और increasing whistle blowing, whistle blowing क्या होगा कि विसल ब्लोइंग का मतलब होता है कि जब कहीं पे कोई गलत काम हो रहा है तो वहीं के एम्प्लॉय जो है जब बाहर जाके उसको कंप्लेन करते हैं तो विसल ब्लोइंग कराता है, तो चाहे वो इंडिविजुअल हो चाहे ग्रुप में हो, इसको इंकरेज करना चाहिए। और विसल ब्लोअर को नाम छुपा के रखना चाहिए, क्योंकि जो भी विसल ब्लोइंग कर रहा है वो उसको कहीं कहीं ना कहीं उसको ड्रॉबैक भी मिलेगा, तो उसको सपोर्टिंग जो है हेल्पिंग हैंड भी देना चाहिए कि उसका नाम बाहर ना आए और जो है वो गलत काम को इवेलुएट भी कर सके और गलत काम को हटा सके और जो भी कर रहा है उसको पनिशमेंट भी मिल सके। तो कुछ इस तरीके से जो है Professional Ethics को इम्प्लीमेंट किया जा सकता है। तो Professional Ethics का मतलब यही होता है कि जब आप अपने प्रोफेशन को अपने अपने सपोज करिए आप लॉयर हैं या डॉक्टर हैं या फिर कोई और प्रोफेशन में हैं, तो आप अपने काम को सही ढंग से कर रहे हैं। अगर सही ढंग से नहीं कर रहे हैं तो उस पर कुछ एक्शंस लिए जा सकते हैं। Wish you all the best, keep watching.